नमस्कार किसान भाइयों, कैसे आप लोग? मैं हूं Abhishek singh और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा channel Abhishek singh poultry. Friends, एक दोस्त ने राहुल सिंह का कमेंट आया हुआ है, अ, उनका मैं पहले कमेंट पढ़ के सुना देता हूं, उसके बाद उस जो भी कंडीशन है उस पर मैं बात करूंगा, साथ साथ उसका क्या इलाज है उसको भी मैं बता दूंगा, ताकि आप भी अगर उस दौर से गुजरे तो ये वीडियो बिल्कुल आपके ध्यान में रहे। मैं, अ, भाई मैं एक नया फार्मर हूँ, अभी सेकंड बार चिक्स डाला है, 400 है जिसमें 22 लंगड़े हो गए हैं, उनके लिए कोई दवा है थोड़ा जल्दी, आपका बहुत आभार होगा। भाई मैं आपके लिए ही बैठा हूँ, भले थोड़ा सा देर जरूर हो जाता है क्योंकि सबको हेल्प करना रहता है किसी न किसी तरीके से। अब तो हमारे जो चैनल के मेंबर रहते हैं वो डायरेक्ट जो है वो फोन पे बात करके मुझसे जब अपना समस्या है उसका समाधान कर सकते हैं, लेकिन जो हमारे सब्सक्राइबर है उनके लिए भी मैं खास ध्यान रखता हूँ और समय समय पे मैं वीडियो बनाते रहता हूँ। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि langrapan होने के दो कारण होते हैं बेसिकली। एक तो होता है कैल्शियम की कमी और दूसरा ये होता है कि उसमें जो है वो उसका नर्वस सिस्टम अगर सही से काम नहीं करेगा तो भी वो लंगड़ा बिल्कुल हो सकते हैं। तो आपको मैं बता देता हूं कि जो कैल्शियम की कमी रहती है उसको तो दूसरे वीक में जो हम लोग कैल्शियम चार्ज करते हैं उससे दूर किया जा सकता है, लेकिन जैसे ही आपको 15 दिन पहुंचते हैं, 15-16 दिन पहुंचते हैं, तो उस समय आपको ई के आर सी भी चार्ज करना होगा। ई के आर सी विटामिन ई रहती है जो कि जो है वो, अ, उससे भी langrapan आता है, चूंकि हमारा नर्वस सिस्टम अगर काम नहीं करेगा तो, अ, हमारे मस्तिष्क जो है वो शरीर को नर्व्स में जो है वो, अ, संदेश भेज ही नहीं पाएंगे कि आपको पैर उठाना है नहीं उठाना है, और इस तरह से जो अपाहिज पोल्ट्री हो जाती है और इससे भी poultry langrapan का शिकार हो जाती है, उससे भी दिक्कत होती है। तो उस समय आप ई केयर सी दे सकते हैं। बहुत से लोग पूछते हैं कि, अ, आप डोज भी बता दिया कर, बिल्कुल डोज में बताऊंगा। 5 ग्राम पर 200 बर्ड्स के लिए फ्रेंड्स, 5 ग्राम पर 200 बर्ड के लिए ये जो है होता है दवा, ये आपको पाउडर के फॉर्म में होता है, पीने के पानी में इसको मिला करके देना है। और एक जो दूसरे सप्ताह में जो चार्ज करने में कैल्शियम बोल रहा हूँ, उसके लिए अगर कैल्सी केयर दवा का यूज करते हैं तो उसकी डोज रहेगी 15 से 20 एम एल पर 100 बर्ड के हिसाब से। जी हाँ फ्रेंड्स, 15 से 20 एम एल पर 100 बर्ड के हिसाब से। लेकिन अभी गर्मी का सीजन चल रहा है इसलिए आप 15 एम एल में ही रखेंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मि-, जानकारी मिल गई कि कौन सा सिचुएशन है, कौन सा दवा देना है, कब कौन सा दवा देना है, ये भी मैंने बता दिया, चूंकि कैल्शियम भी बता दिया और ई केयर सी भी बता दिया। दोनों दवाओं में से आप कब किसको यूज करना है वो आप, अ, डिसाइड कर लीजिए, चूंकि, अ, आपको पता चल जाएगा, ठीक है, कि पोल्ट्री अगर लड़खड़ा रही है तो आप समझ लीजिएगा कि उसको जो है वो ई केयर सी की जरूरत है, और ऐसे ही लग रहा है तो उसको कैल्सिकेम, कैल्सी केयर कैल्शियम दे करके ठीक किया जा सकता है। उम्मीद है फ्रेंड्स अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा और वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। तो फिर मिलते हैं, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।